आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि 2 मिनिट में आप परसनल लोन 30,000 तक कैसे ले सकते हैं वैसे तो हर आदमी को कभी कभी पैसे की बहुत सारी जरूत परती है तो लोग पैसे इधर उधर बहुत मांगते हैं लेकर उनको नहीं दिया जाता है तो वो लोग इधर उधर हाथ फैलाए वेगर वो अपना परसनल लोन ले सकते हैं तो परसनल लोन लेने के लिए सबसे पहले आपको स्मार्ट कोईन परसनल लोन अप्लिकेशन को इंस्टोल कर लेना है पले स्टोर से उसके बाद यहां से इसको हम ओपन करेंगे उसके बाद अगर आप इसमें first time login कर रहे हैं तो आपको अपना mobile नमर फिल करना है और आधार नमर फिल करना है पेन कार्ड फिल करना है एकाउन डिटियर्स फिल करेंगे और अपना KYC कम्प्लीट करेंगे उसके बाद आपके profile का हिसाब से आपको यह credit limit मिल जाएगा जैसे कि मुझे यह 1000 से लेकर के 30,000 तक मिल सकता है इसके बीज में कितना भी amount चाहें ले सकते हैं तो उसके लिए यह apply now के option पर हम click करेंगे उसके बाद यहां से आप choose कर सकते हैं आपको कितना amount चाहिए इसको कम ज़ pay करना होगा apply amount आपको 8,000 है और processing fees आपको 480 रुपय लगेगा यह 13% में आपको 60 रुपय कड़ेगा और आपको 7414 रुपय आपके account में अभी आ जाएगा उसके बाद आपको यह 2.49% का आपको interest लगेगा पर मन्त तो आपका EMI 2801 रुपय बनता है जो आपको 3 मेने में pay करना है हर मेने 2801 रुपय गरके आप पे करेंगे उसके बाद यहां अपना आप लोन का परपर जा लेंगे किस काम के लिए आप यह लोन लेना चाहते हैं वह यहां लिट देंगे और apply loan के option पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपका यहां लोन अपलाइट successfully हो जाएगा आप यहां date time देख सकते हैं EMI amount आपका 2801 रुपय रहेगा और loan duration आपका 3 मंद कर रहेगा और interest rate आप यहां देख सकते हैं 2.49% पर मंद लगेगा और आपका GST और प्लेट फार्म चार्ज लगागे 560 रुपया कड़ेगा तो आपका step 1 complete हो चुका है अब यहां लोन प्रोसेशिंग चल देखें मेरा यहां पर loan approve हो जाएगा मुझे जहां agreement में signature करना होगा यहां लिखा हुआ भी है your loan agreement is ready please click on signature agreement to proceed चलिए हम sign agreement इसके option पे हम click करेंगे उसके बाद इस तरह का आपके सामने पूरा document आजाएगा term and condition इसमें दिया हुआ है आप इसको read करेंगे और sign agreement इसके option पे आप click करेंगे उसके बाद देखें आपका है ready to receive loan लिखा हुआ है आपको कुछ day wait करना है उसके बाद आपके account में यह payment आ जाएगा you have signature the agreement successfully you will receive the loan amount within next three hour in your bank account आपको तिन घंडे तक का समय लग सकता है ज्यादा से ज्यादा इसके बीच में आपके account में आपका पैसा आ जाएगा so इसी तरह से आप अपना personal loan ले सकते है mobile phone से बीना कोई bank के चक्कर काटे या बीना कोई document दिये I hope कि आपको वीडियो काफी पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो like कीजे comment कीजे share कीजे और इस तरह का important वीडियो देशनी के लिए हमारे चैनल को subscribe जरूर कर लिए